जैसे राम दोश्तों कैसे आप उमीद करता है आप सभी अच्छे होगे ओटोकेट की इस प्रैक्टिकल वीडियो के अंदर मैं आपको इस ट्रोइंग को बनाना बता हुआ कि कैसे आप ओटोकेट के अंदर इस ट्रोइंग को बड़ी आसानी से बना सकते हूँ वो भी विट डाइमेशन के दोरा किसके अंदर आप डाइमेशन कैसे लगाएंगे और आप चेंटर लाइन को किस टैप से इंसेट कराएंगे मैल के उसुर्बंसी वेलकम तो भाई चैनल अलस डिजिटल गैड में अभी आप अमरे चैनल पे नहीं हैं तो आपरे चैनल को अभी के अभी सस्क्राइब करें प्लस बैल आइकन को प्रेस करना ना बुलें ताके ऐसे ही आने वाली वीडियो की नाट केशन आपको टाइम पूटाइम मिलती रहें तो चले एक इदर के सुरू करते हैं तो देखे आपकी ये इ Giloyang हैail है इस Light को लिह पर अने दर बतावथ हैं तो इस Light को बताने से पहले आप यहां पर देखेंगे तो आपको एक्रेस करें यहांसे लेके अब देखे लाइन आप यहाद रखना है कि जैसे आपकी लाइन तिरसी भर करती हो तो आप क्या करेंगे और तो मोड अन करेंगे एफट की प्रेस करेंगे तो आपकी लाइन क्या हो जाएगी विल्कुल इस्टेट हो जाएगी अब यहांपे 81 की लाइन करेंड करता हूं तो मिया करेंगे अंधर में यहांसे ओंक कलाइन यहांसे का तो पर टूर sollten क इस इस फॉपल को लगताल जैसा के बात आप यहां पर देखेंगे इस लाइन का मतला यह वाला सरकल है इसका सेंटर बॉंट और इस सेंटर पॉंट के डिस्टैस से कितना आपका 21 इधर से और यहां तर तो यहां पर क्या करता हूं फिर से एक लाइन और लेता हूं तो एल और इस पॉइंटर से यहां से मैं क्या 21 की लाइन और क्रेट करता हूं यह मैंने आप 21 की लाइन एक और बनाई अब इस लाइन को भी क्या करता हूं मैं center line में कर्ण बट कर देता हूं जा से इसका में color यहां पर yellow color दे देता हूं तो यहां पर बेरे 21 की line करें आप line करने के बाद में आप देखेंगे तो यहां पर क्या है हमराई 10 diameter का मुझे क्या बनाना है यहां पर circle क्रेंट करना है तो यहां पर क्या करता हूं मैं C D enter और इधर में यहां पर क्लिक करूँगा और मुझे किस में बनाना है diameter में तो यहां पर क्या करता हूं D enter के तरे diameter का बनाना मुझे यहां पर 10 का सेम यहां पर एक 10 का मुझे इधर भी सर्कल बनाना है डायमीटर में तो सी एंटर यहां पर क्लिक करूँगा डायमीटर कितना 10 उसका लेता हूं यहां पर लाइन और इस टेंजेंसी यहां से और इधर में इस पर लाइन करेंक कर देता हूं सेम में यहां से इधर इस लाइन को क्या कर देता हूं मैं आप तो यहां से मैं इसको क्या कर लेता हूं मैं जॉइन कर लेता हूं तो यहां से इसको जॉइन कर देता हूं अब देखेंगे तो यहां पर क्या आपका यह 20 डायमीड रखा तो क्या करता हूं मैं इसको यहां पर इसको आपसेट कर लेता हूं जो क्या यहां पर 10 का था इसही करता हूं मैं यहां पर Opset कर लेता हूं तो Opset करूंगे मैं यहां पर किसका 5 थीक है ? यहांब कर रहा हूं तो यहां अब यहाँ पर देखेंगे तो इसका diameter check करेंगे तो यहाँ से आप देखेंगे तो यह आपका निकलिका है 10 का और यहाँ से देखेंगे तो यहाँका 20 यहाँपर गया है यहाँपर 10 और 20 के यह वाला यहाँ पॉइंट आपका career हो चुका है उसके बाद आप यहां से देखेंगे इस point से यहां से और यहां तक जो इसका distance है यह कितना आपका 30 का ठीक है जो आपके इस circle का center point है वो इस point से और जो circle का center point का distance कितना है 30 तो इसलिए मैं यहां पे क्या करता हूँ Line, Enter और यहां से एक line करेंट करता हूँ चारी बार इस line को भी में center बाट कर लेता हूँ तो यहां से center line और इसको भी में yellow color दे दे दाएगा के लिए अब यहां पर में circle बनाओंगा दो circle एक 14 डायमीटर का एक 24 डायमीटर का तो यहां पर में लेता हूँ circle इस pointer पर click करूँगा D, enter, 14, enter फिर से circle यहां पर इसी के center point पकले करता हूँ D, enter, 24, enter तो यहां पर बने क्या कि एक 14 diameter और एक 24 diameter के दो circle बना रहे है अब इस circle के center point से आपका जो यह वाला circle बना हुआ तो इसकर इसका distance कितना आप यहां पर देखें तो कितना है 25 ठीक है यहां से और इसका distance है 25 और 25 इधर से और इधर जो जा रहा है यह कितना जा रहा है 10 तो इसकी लिए मैं यहां पर क्या करता हूँ फिर से line लेता हूँ L, enter इसके center point से यहां पर किसकी line किरेक करता हूँ यहां पर 25 गिंच 25, enter 25 करेट करने का तो इधर वापस आऊँगा और यहाँ पर क्या करता हूँ इसको left side पर 10 की line करेट कर लेता हूँ इन दोलों को भी यहाँ पर select करता हूँ और इसको भी क्या करता हूँ center line में convert कर लेता हूँ ठीक है और इसको भी यहाँ पर color दे देता हूँ एक example मैंने red color दिया तो यहाँ पर भी नहीं यह दिया अब इसके बात में यहाँ पर देखेंगो तो एक 5 रीडियस और 10 रीडियस के दो circle बनाने एक 5 का और एक 10 का तो यहाँ पर क्या करता हूँ में circle तो c enter click करूँगा यहाँ पर तो यहाँ पर 5 रीडियस enter फिर से c फिर से वापस क्लिक करूँगा और यहाँ पर 10 रीडियस enter तो यहाँ पर मेरा यह circle भी create हो चुका है अब इस circle को create करने के बाद अब आप यहाँ पर देखेंगे तो मुझे क्या करना है यहाँ पर एक 6 का circle बनाना है इदर चीके तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ circle और यहाँ पर एक 6 रीडियस का circle create करता हूँ मैं clear उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो इस circle का मुझे यहाँ पर center point निकालना है तो उसके लिए क्या करना है मुझे एक तो 40 के एंगल पर line draw करनी है चीके तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ L enter यहाँ से इसके center point से मैं पहले orthomore off कर देता हूँ orthomore off करने के बाद में यहाँ पर मैं क्या करता हूँ tap button यूज करना हूँ 40 की line draw करता हूँ 40 के angle पर यहाँ पर 40 angle पर एक line बनाई आप line बनाने कि बाते हैं यहाँ पर मुझे क्या बनाना है circle create करना है इसका center point निकालने के लिए बाला तो क्या करता हूँ C, enter और इसके point से इस center point से और यहाँ तक मैंने क्या करते हैं circle create करते हैं तो आप देखेंगे तो इसका यहाँ पर center point निकल के आज़ो हैं अब मैं फिर से C press करता हूँ और इसके यहाँ पर मैं क्या करता हूँ 6 का circle के रिए करते हूँ यह circle बनाने काथ हम मुझे क्या करना है यहाँ पर arc line जोड़ने में तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर arc पर आऊँगा और यहाँ से arc यूज़ करूँगा कौन सी तो मैं यहाँ पर arc कौन सी यूज़ करूँगा center, start, end तो यहाँ से center point वेरा ये रहेगा start point वेरा ये वाला रहेगा और end point ये रहेगा clear है हम मुझे क्या करना है यह इधर वाला arc देना है तो इसके लिए मैं कौन साइब यूज़ करूँगा यहाँ पर वापस इस तरपाऊँगा और यहाँ पर इस वार यूज़ करूँगा center, start और angle तो यहाँ पर मैं center point वेरा ये रहेगा start point वेरा ये रहेगा और angle मेरा ये रहेगा clear उसके पर इसको trim यहांसे इस पर trim किया clear इसको क्या कर देता हूं join कर देता हूं तो यहांसे मैं इसको select किया और इसको मैं यहांपर join कर देता हूं clear अब देखेंगे तो यहांपर बिनकी किस preserved लाए है नहीं से इलेवन सब्सक्राइब करता हम लुग करताओ इसको मीण कर लेता हूं इसको इसको भी क्रेट नुदा इसको कर लेता हूं कि लेकि उसको centerline और इधर इसको मैंने centerline दे दिया तो सबसे पहले तुम्हें क्या करता हूं आप 30 के एक आर्क बनाता हूं तो इस 30 के आर्क बनाने के लिए आप क्या करेंगे यहां पर circle के अंदर आएंगे circle के अंदर यहां पर क्या मिलेगे आपको 10 10 radius यहां ता आप यहां से 10 10 radius लग करें यहां पिर C enter आप यहां पर करेंगे TTR मतलब 10 10 radius यहां पर यह टेंजन दीजिए second आप यह दीजिए और यहां पर distance दीजिए करना 30 कर दीजिए यहां से इसको त्रिम यहां पर मैं इसको त्रिम कर दिया उसके बाद आप देखेंगे तो आपको यहां पर क्या है एक 10 का है 10 radius का आप तो फिर से में C enter ttr enter तो यहाँ पर यह टेंजन और यह टेंजन कितना टेंज गाँ इस टैब से इसको trim यह clear अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुड़ना क्या है एक यहाँ पर आपको 20 डिडियर्स का एक सर्कल बनाना हुआ वह सेंटर से तो सबसे पहले तो मैं C enter इसके अपसे क्या कहता हूँ 20 डियर्स का एक सर्कल बनाता हूँ clear यह मनि 20 डियर्स का यहाँ पर सर्कल बनाया उसके बाद आपको यहाँ पर 10 का क्या है डिडिस IR का यहाँ पर तो क्या कहता हूँ CTTR टैंजन यह रहेगा ट्रेंजन ये रगा, कितने ये रगा, ट्रेंग गा, और यहाँ पर इसको ट्रिम, इदर में इसको ट्रिम कर दिया, अब देखी इसको ट्रिम करने के बाद, मैं क्या कहता हूँ, इदर इसको भी ट्रिम कर देता हूँ, यहाँ से, और इदर में इसको भी ट्रिम कर देता हूँ यहां से क्लिए है यहां से मेरा यह पार्ट बन शुआ है अब उसके बाद मुझे क्या बनानी है यह एक टैंजन पर लाइन की गेट करनी है यहां पर मैं L, Enter टैंजन के लिए लोगा मैं यहां पर T, A, N Enter यह वाला टैंजन स्लेक करता हूं फिर से यहां पर T, A, N टैंजन, Enter और इधर इस टैंजन पर जोड़ देता हूं राइट क्लिक करता हूं उसको आदर स्को करनी हमें यहां पर ट्रिम यह इधर से इसको पिए के लिए यहां से इसको मेरे ट्रिम यह राइट क्लिक करता हूं तो देखेंगे तो आपके यह इistoire पर यह al consegu पूरी complete हो छुके लिए are अब यह पर आप देखेंगे यहां तो आपको dimission के लिए क्या करेंगे यहां पर जैसे मुझे इस पर tumb upcoming लिए तो यहां पर इसका distance आप यहां से लेकि यहां तक देखेंगे तो आपको जो distance आएगा यहाँ पर कितना है 81 यहाँ से लेकि यहाँ तक आप देखेंगे तो इसका distance आएगा आपका क्या 21 और यहाँ से लेकि यहाँ तक आप चेक करेंगे तो इसका distance आपका 30 इसका आपको यहाँ पर क्या करना है यहाँ चेक करना है तो यहां से आप radius लगा दीजिए इधर इधर same आपका यहां भी same आप यह भी इधर भी आप यहां प्रीडियस डोकर आएंगे उसकाद आपको इधर यह और आपका यह भी clear उसकाद आपका यह भी आपका radius के अंदर है circle तो यह भी आप radius ले दीजिए आपर और यह भी यहां पर आपके यह जो circle है यह के इस पर रखें आपके diameter के अंदर तो यहां से ले लेता हूं में diameter यह आप इसको select करेंगे तो यहां पर आपके diameter शोब बराएगा उम्मित करता हूं यह वीडियो आपको पसंद रही होगी वीडियो पसंद रही तो वीडियो को like करें ज्यादर ज्यादर शेयर करें अभी आप अमरे चैनल पर नहीं है तो अभी कभी subscribe करें प्लस बैल आइकन को प्रेस करना ना बुलें ताके ऐसे ही आने भाली वीडियो की notification आपको राप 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 मिलती रही है थैंक यू सो मच जैनीन जैशीना